तो स्वागत है आपका आपका अपने YouTube channel revision hub में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं 2021 की महत्वपूर्ण चर्चित पुस्तकें जो आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट रहने वाला है और इनसे काफ़ी क्वेश्चंस एग्जाम्स में आते हैं। तो चलिए हम एक एक करके देखेंगे और वो भी ट्रिक के हिसाब से, ठीक है। तो पहला क्या है, पहला रचना कौन सी है? पाटलिपुत्र की सामग्री, ठीक है। उसके लेखक कौन है? प्रोफेसर शरद पगारे। और उसको कौन सा पुरस्कार मिला है? तो व्यास सम्मान 2020 मिला है इसी पुस्तक को, ठीक है दोस्तों। तो याद कैसे रख सकते हैं? पाटलिपुत्र की सामग्री, ठीक है दोस्तों। तो पाटलिपुत्र से पार्टी याद रखेंगे, ठीक है, पार्टी। और शरद पगारे से क्या लगेंगे? पगार। पगार नहीं मिला तो पार्टी कैसे देंगे, ठीक है। ऐसे याद रखिएगा तो आपको आसानी से याद रहेगा। जैसे पाटलिपुत्र से पार्टी ले लीजिए, पार्टी, और पगारे शरद पगारे से ले लीजिए पगार, यानी पगार नहीं मिला तो पार्टी कहाँ से होगी। तो ऐसे ही आप याद कर सकते हैं, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है सनातन, ठीक है। रचना क्या है, पुस्तक का क्या नाम है? सनातन। और लेखक कौन है? शरण कुमार, डॉक्टर शरण कुमार। उसको कौन सा पुरस्कार मिला है? तो उसको पुरस्कार मिला है सरस्वती सम्मान, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है रचना क्या है अगला? तस्मीना संघर्ष और साहित्य, ठीक है दोस्तों। लेखक कौन है इसके? मोहन कृष्ण वोहरा। और उसको कौन सा पुरस्कार मिला है इस पुस्तक को? बिहारी पुरस्कार 2020 मिला है, ठीक है दोस्तों। इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? बिहारी पुरस्कार 2020, ठीक है। अगला देख लेते हैं, अगला है रच, रचना क्या है? टोकरी में दिगंत थेरी गाथा, ठीक है। रचना का क्या नाम है? टोकरी में दिगंत थेरी गाथा। लेखिका कौन है? अनामिका। और उसको कौन सा पुरस्कार मिला है? हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 मिला है, ठीक है दोस्तों। तो इसको हम कैसे याद रख सकते हैं? अना मतलब अना से मतलब आम, ठीक है, आम इसको याद रख सकते हैं, अनामिका से आम और रचना से टोकरी, तो है, ठीक है। तो टोकरी में आम ऐसे याद रख सकते हैं आप। तो टोकरी में आम तो मतलब अनामिका, टोकरी में दिगंत थेरी गाथा, इसकी लेखिका कौन हो जाएगी? अनामिका। और इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? हिंदी भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार, ठीक है। अगला देखते हैं, अगला है, अगला पुस्तक का क्या नाम है? When God is a traveller, ठीक है। रचना का क्या नाम है? When God is a traveller. लेखिका कौन है इसका? अरुंधति सुब्रमण्यम, ठीक है दोस्तों। इसका क्या नाम है लेखिका का? अरुंधति सुब्रमण्यम। पुरस्कार कौन सा मिला है इसको? तो इसको मिला है इंग्लिश भाषा के लिए साहित्य अकादमी पुरस्कार 2020 मिला है इसे, ठीक है। रचना कौन सा है? When God is ट्रैवलर। ठीक है, और उसको याद कैसे रख सकते हैं? अरुंधति से आप अंधी रख सकते हैं और गॉड मतलब भगवान जो होता है वो अंधा होता है, ऐसे आप याद रख सकते हैं। या फिर ये भी रख सकते हैं कि भगवान के भरोसे कोई अंधा होकर चल सकता है, मतलब ट्रैवलर पर्यटक जो होता है वो अंधा होकर चल सकता है। ठीक है दोस्तों, तो ऐसे भी आप याद रख सकते हैं। अगला देखते हैं, अगला क्या है? द नाइट वॉचमैन. ठीक है, रचना का क्या नाम है? द नाइट वॉचमैन. लेखक कौन है? लुइस एंड्रिच। ठीक है, इसका लेखक कौन है? लुइस एंड्रिच। और पुरस्कार कौन सा मिला है? पुलिंजर पुरस्कार 2021 इनको मिला है। ठीक है दोस्तों, अगला देख लेते हैं। अगला है द मोनरेबल बॉडी। ठीक है, रचना का क्या नाम है? दिस मोनरेबल बॉडी. इसके लेखक कौन है? तसी तसी डांगा रेबा। ठीक है, और इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? पेन प्रिंटर प्राइज 2021 मिला है इस रचना को। ठीक है दोस्तों, अगला देखते हैं। अगला देखेंगे सगी बैन। ठीक है, रचना का क्या नाम है? सगी बैन। और लेखक कौन है इसके? डगलस, डगलस स्टुअर्ट। ठीक है, इसके लेखक है डगलस स्टुअर्ट। और इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? बुकर पुरस्कार 2021। ठीक है, अगला देख लेते हैं। तो सगी बैन का लेखक कौन हो जाएगा? डगलस स्टुअर्ट। पुरस्कार कौन सा मिला है? बुकर पुरस्कार 2020 इनको मिला है। चलिए अगला देख लेते हैं। अगला है द डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग. अगला क्या है? The discomfort of evening. तो इसके लेखक कौन हो जाएगा? मार्के लुकास रिजनेबल। ठीक है, और इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2020 इनको मिला है। ठीक है दोस्तों, तो याद कैसे रख सकते हैं? याद आप ऐसे रख सकते हैं डिस्कम्फर्ट ऑफ इवनिंग और मार्के लुकास रीजनेबल से आप रीजनेबल से रीजनिंग याद रख, रख सकते हैं। और आप ये करेंगे कि इवनिंग मतलब शाम को रीजनिंग बनाने में आप डिस्कम्फर्ट फील करते हैं, ऐसे आप याद रख सकते हैं कि रीजनिंग बनाने, रीजनिंग सॉल्व करने में इवनिंग में आपको डिस्कम्फर्ट फील होता है, ऐसे आप याद रख सकते हैं। तो इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2020। अगला देख लेते हैं। अगला है at night all blood is black. इसके रचनाकार कौन है? डेविड डायोप। ठीक है, इसके रचनाकार कौन है? डेविड डायोप। और इसके कौन सा पुरस्कार मिला है इसको? इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2021। ये क्वेश्चन जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए, तो इसको आप एक बार और देख सकते हैं। रचना है a night all blood is black, इसके रचनाकार है डेविड डायोप और इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? इंटरनेशनल बुकर पुरस्कार 2021। अगला देख लेते हैं। अगला रचना है पितृवध, ठीक है। और लेखक कौन है? आशुतोष भारद्वाज। और उस कौन सा पुरस्कार मिला है? देवी शंकर अवस्थी पुरस्कार 2021 इनको मिला है। तो आप इसको याद कैसे रख सकते हैं? पिता, पितृवध मतलब पिता की जब हत्या हो जाती है तो आंसू गिरते ही हैं, ठीक है दोस्तों। तो आप ऐसे याद रख सकते रख सकते हैं, आशुतोष से आंसू और रचना पितृवध मतलब पिता की हत्या होने पे आंसू निकलता ही है। तो आप ऐसे भी याद रख सकते हैं। अगला देख लेते हैं। अगला है लॉस्ट चिल्ड्रेन अचीव, ठीक है। इसके लेखक कौन है? वालेरिया लुइसेली। इसको कौन सा पुरस्कार मिला है? डबलिन लिटरेरी अवार्ड, ठीक है। आप इसको एक बार और देख लीजिए क्या है रचना का क्या नाम है? लॉस्ट चिल्ड्रेन अचीव, ठीक है। लेखक कौन है? वालेरिया लुइसेली। पुरस्कार कौन सा मिला है? डबलिन लिटरेरी अवार्ड 2021। तो आप इनको सबको याद कर लेंगे, काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो चलिए हम इसी नोट्स के साथ अपना वीडियो ख़त्म करते हैं। अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आएगा तो आप चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा, ठीक है दोस्तों, धन्यवाद।